कभी manish kasyap को अपना जीजा कहता है तो वो सबको गाली
हाँ। ए तो manish kasyap को जीजा कैसे कहता है?
मनीष का नाजायज नाजायज manish kasyap को अपना जीजा कहता है, नहीं ना लिए, काहे कि वो गुह है और गुह का नाम हम अपने जबान से निकालेंगे तो मेरा भी जो जबान है वो गंदा होगा, इसलिए गुह का नाम के लिए जीता मरता है।
शादी हुआ ही नहीं है मनीष भैया का। हाँ। हाँ।
तो गोकुल यादव पत्रकार की का जो हत्या हुआ था, गोकुल यादव न थे वो, तो उनकी बेटी के साथ वो छल कपट पच्चीस हज़ार का चेक देकर और उस चेक अकाउंट में रुपया ही नहीं, फिर बाद में पहले बोला कि चेक बाउंस कर गया, अकाउंट में सौ दो सौ रुपया कम था, उसका सबका रिकॉर्डिंग है चैनल पे, अकाउंट में दो सौ रुपया कम था, फिर बोला कि अथी चेक बाउंस कर गया, फिर बोला कि अथी हम जानबूझ के चेक बाउंस करा दिए।
हाँ। हाँ हाँ। और अकाउंट में रुपया ही नहीं था। हाँ। हाँ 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 हाँ।
तो वो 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 अपने माँ बाप का नहीं, उसके बारे में जब पता करिएगा ना उसका अतीत, तो वो अपने माँ बाप का नहीं है।
हाँ। हाँ भैया।
जब जब यादव के लिए मर सकते हैं तो यादव की बेटी को पढ़ाना था तो उसको हम लोग पढ़ा रहे हैं, यादव की बेटी को हम लोग पढ़ा रहे हैं, हम लोग तो यादव।
हाँ। हाँ। नमस्कार, अभी हम मौजूद है मोतिहारी में और आज वही santosh renu के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि एक जातिवादी सिंगर कहें या नेता कहें, जो कि तेज प्रताप यादव santosh renu को बना दिए हैं यदुवंशी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष और गालीबाज सिंगर के नाम से भी जाना जाता है और बहुत सारे जातियों में दंगा फैलाने का काम करता है। कभी खेसारी को गाली दे देता है, कभी निरहुआ को, तो कभी manish kasyap को। आइए बात करते हैं, हमारे साथ साथ विशाल राय जी हैं। क्या कहना चाहते हैं इस सिंगर के बारे में?
कौन सिंगर के बारे में?
अरे वही santosh renu नाम है कि भेणु नाम है?
अब देखिए हम लोग संस्कारी हैं तो हम लोग किसी का नाम खराब नहीं करेंगे।
हाँ।
आ, वही जो रेणु आप बोल रहे हैं वही वही है, वो सिंगर है, सिंगर है,
हाँ। हाँ। सिंगर नहीं है? सारे लोग बोलते हैं कि सिंगर है।
वो ज़बरदस्ती सिंगर बन गया है।
हाँ।
उसका कॉन्सेप्ट समझिए, पहले वो सिंगर बना कि इसी बहाने कम से कम लोग हमको जान जाएंगे, जब उसमें कुछ दाल नहीं गला तो अब जाके कौन चीज़ का अध्यक्ष बन गया, उससे दाल नहीं गला, उससे उसको वैल्यू नहीं मिला, उससे नहीं कमाया पैसा, तो अब वो दूसरों को गाली दे रहा है।
हाँ। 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 हम्म।
कभी खेसारी लाल यादव जी को गाली देता है, कभी निरहू जी को गाली देता है, कभी खेसारी लाल यादव को छक्का बोलता है और फिर खेसारी लाल यादव को आके भैया बोलता है, कभी पवन सिंह को अपना पवन सिंह को कभी बोलता है कि अरे वो तो भोजपुरी इंडस्ट्री के ये हैं वो हैं, कभी उनको गाली देता है, कभी किसी को गाली देता है, वो प, प, कभी manish kasyap को अपना जीजा कहता है, तो वो सबको गाली
हाँ। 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 कभी manish kasyap को क्या बोलता है? हाँ। ए तो manish kasyap को जीजा कैसे कहता है?
मनीष का नाजायज नाजायज manish kasyap को अपना जीजा कहता है, हाँ, तो वो वैसे ही सबको गाली देता है, उसका काम ही वही है, उसके बारे में बात करना।
शादी हुआ ही नहीं है मनीष भैया का। हाँ। हाँ।
हम उसका नाम पूरा लिए अपने मुंह से नहीं ना लिए, काहे कि वो गुह है और गुह का नाम हम अपने जबान से निकालेंगे तो मेरा भी जो जबान है वो गंदा होगा, इसलिए गुह का नाम हम नहीं लेना चाहते हैं।
हाँ। हाँ। अच्छा, इनको संरक्षण कौन दे रहा है?
कौन दे रहा है?
किनके दम पर ये सभी लोगों को गाली देता है? कभी ब्राह्मण को, कभी भूमिहार को, कभी राजपूत को आकर गाली बकता रहता है।
किसी का दम वो वो देखिए, उसको हम आपको बता रहे हैं, उसको फंडिंग किया जाता है, उसको फंडिंग किया जाता है कि तुम जिस समाज का वो लड़का है उस समाज को बदनाम करना है तुमको, बदनाम तुम तुमको करना है, उस समाज को बदनाम करने के लिए उसको फंडिंग किया जाता है।
हाँ। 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 हाँ।
वो गाली देता है। आप सोचिए कि हम हम मान लीजिए कि हम ब्राह्मण हैं, चाहे हम राजपूत हैं, चाहे हम भूमिहार हैं, चाहे यादव हैं, और हम हम गलत चीज़ गलत काम करेंगे तो उससे हमारे समाज का बदनामी होगा कि नहीं?
हाँ। हाँ। हाँ।
नहीं?
हाँ होगा, हाँ।
अच्छा, मान लीजिए कि वो अपने समाज का अगर हितैषी है, अपने समाज के लिए जीता मरता है, तो गोकुल यादव पत्रकार की का जो हत्या हुआ था, गोकुल यादव न थे वो, तो उनकी बेटी के साथ वो छल कपट क्यों किया?
हाँ। हाँ।
उनके बेटी के, के साथ उनके भावनाओं के साथ क्यों खेला? पच्चीस हज़ार का चेक देकर और वो चेक अकाउंट में रुपया ही नहीं, फिर बाद में पहले बोला कि चेक बाउंस कर गया, अकाउंट में सौ दो सौ रुपया कम था, उसका सबका रिकॉर्डिंग है चैनल पे, अकाउंट में दो सौ रुपया कम था, फिर बोला कि अथी चेक बाउंस कर गया, फिर बोला कि अथी हम जानबूझ के चेक बाउंस करा दिए।
और अकाउंट में रुपया ही नहीं था। हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ।
तो वो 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 अपने माँ बाप का नहीं, उसके बारे में जब पता करिएगा ना उसका अतीत, तो वो अपने माँ बाप का भी नहीं है।
हाँ। माँ बाप क्यों भी नहीं है।
वो बोल तो रहे हैं कि वो ज़मीन बेच के आप ज़मीन बेच के बहन अब क्या बोले, गाली आ रहा है, सफारी खरीदा।
हाँ। जमीन बेचकर।
हाँ, ज़मीन बेचकर सफारी खरीदा, ज़मीन बेचकर वो पटना में आकर रहता है।
हाँ। हाँ।
अब मान लीजिए कि गाली गलौज देगा, मीडिया के सामने बना रहेगा, तभी ना जो जो जितने भी आ, समाज में समाज के जितने भी गंदे लोग हैं वो लोग उसको सपोर्ट करेंगे।
हाँ। हाँ।
गाली देगा तभी ना आखिर उसको पैसा कोई ना कोई देगा, गाली देगा तभी ना किसी से पैसा मांगेगा कि भाई अथी हम समाज के लिए लड़ रहे थे, जो चूतिया लोग होंगे उसको सपोर्ट करेंगे।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
ये सब उसका कॉन्सेप्ट है।
अच्छा, ये बोलता है कि हम यादव के सेना है, यादव के लिए मर मिट सकते हैं, लेकिन गोकुल यादव के बेटी के साथ ऐसा छल किया।
वो किसी किस तो यादव ना ना जब जब यादव के लिए मर सकते हैं तो यादव की बेटी को पढ़ाना था तो उसको हम लोग पढ़ा रहे हैं, यादव की बेटी को हम लोग पढ़ा रहे हैं, हम लोग तो यादव नहीं है।
हाँ। हाँ। तो ये लोगवा लोगवा क्यों नहीं समझ रहा है? कुछ लोग हैं कि हाव हाव कर रहे हैं पूरा।
लोग सब लोग समझ रहा है, सब लोग समझ रहा है, जो छोटे छोटे बच्चे हैं ना वही लोग उसको अब उन लोग नहीं समझ पा रहे हैं।
हाँ। हाँ।
वो लोग अच्छे लोग, यादव समाज के अच्छे लोग उसका सपोर्ट नहीं करते।
हाँ।
कौन सपोर्ट करेगा जी? मतलब यादव समाज के लोग लालू यादव का सपोर्ट करेगा, खेसारी लाल का कौन का कोई नहीं कर रहा।
लेकिन लालू यादव का परिवार तो सपोर्ट कर रहा है।
खेसारी लाल यादव को सम्मान देगा, निरहू लाल कौन नहीं बनाए हैं, वो हटा दिए हैं, वो हटा दिए, वो जबरदस्ती अब अपना इज्जत बचाने के लिए लगा के चलता है लोगों वो जब जबरदस्ती वो हटा दिए हैं, बनाए थे वो हटा दिए हैं, हाँ इसका थेथरा ही देख के हटा दिए, हाँ उसको हटा दिए।
तेज प्रताप यादव कैसे राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिए? बना दिए हैं, जबरदस्ती बना है। हाँ, हटा दिए। हाँ, तो फिर ये बोर्ड लगाए अपने गाड़ी के आगे।
हम भी लगा सकते हैं, हम इस देश के राष्ट्रीय अध्यक्ष हम लगा सकते हैं।
तो बदनाम कर रहा है आरजेडी पार्टी को, ये पार्टी को बदनाम कर रहा है।
अब अब देखिए बोलता है कि हम कृष्ण जी के वंशज हैं, ये है वह।
हाँ।
कृष्ण जी गीता में यही कहते हैं कि कृष्ण जी कहते हैं कि तुम गाली दो दूसरे समाज को, बोलते हैं कि दंगा फैलाओ, भूमिहारों को गाली दो, ब्राह्मणों को गाली दो, राजपूतों को गाली दो।
नहीं। नहीं कहते ना, नहीं। हम्म, नहीं।
कृष्ण जी ये बात बोलते हैं, हैं?
नहीं।
तो फिर वो गाली दे रहा है तो इसका मतलब अपने समाज को बदनाम ही ना कर रहा है। लालू जी कहते हैं, तेज प्रताप जी कहते हैं कि तुम जाके दिन भर गरियाते रहो सबको, हैं?
नहीं।
कोई नहीं कहता है।
तो फिर वो लोग एक्शन क्यों नहीं लेते हैं?
गाली गलौज के चलते
क्योंकि उनका भी बदनामी हो रहा है इससे।
क्यों एक्शन लेंगे? वो क्या है कि एक्शन लेंगे? एक्शन लेंगे तो वो और बड़ा हो जाएगा। वो है क्या?
हाँ।
आप उसको क्या मानते हैं? वो कुछ नहीं है।
हम तो कुछ नहीं मानते हैं, लेकिन कभी आकर देख।
नहीं, उस उसको मीडिया देखिए बता रहे हैं, देखिए मीडिया जो भी जिसका वीडियो नहीं चलता है ना, मतलब कि जितने भी भाई हैं अपने ही समाज के भाई हैं, जो वीडियो नहीं चलता है तो वो लोग सॉफ्ट आसान भाषा समझ लिए हैं कि जाके उसके सामने माइक ऐसे लगा देते हैं, ऐसे ऐसे, और उनको वो लोग बोलता है कि अरे आप ही लोग असली मीडिया वाले हैं।
हाँ। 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 हाँ हाँ हाँ।
सोचिए, अब आप ही लोग असली मीडिया वाले हैं, तो वो लोग जाके माइक लगा देते हैं और भाई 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 वो ट्रेनिंग ले लिया है बोलने का, और भाई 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 बोलता है।
हाँ हाँ।
जब पीके आयरन वाला जो ढोड़ी छिलना वाला जो हुआ था मामला, उसका जो राइटर था वो जब हॉस्पिटल गया था तो उस टाइम मनीष भैया का बड़ी बड़ा ही तारीफ कर रहा था, बनना है तो manish kasyap के जैसा बनिए।
हाँ हुआ था। हम्म हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
आ एक दिन एक दिन देख रहे थे कि manish kasyap को अपना जीजा कह रहा था, अपना जीजा बना रहा था manish kasyap को।
हाँ।
तो manish kasyap तुम्हारा इतना औकात नहीं है कि manish kasyap तुम्हारा जीजा बने, उसके लिए तुम अपना औकात इस जन्म में तो संभव ही नहीं है कि manish kasyap तुम्हारे जीजा बनेंगे, नहीं बनेंगे इस जन्म में।
हाँ। सही बात है, सही बात है।
हम बनेंगे भी तो हम लोग नहीं बनने देंगे।
हाँ।
हाँ, उतने उनका ग्रेड नहीं गिरा हुआ है।
पूरा काट दीजिएगा, काट दीजिएगा लगभग।
क्या नहीं बनने देंगे। मनीष मनीष भैया santosh renu का जीजा बनेंगे, ऐसा नहीं हो सकता है, ऐसा नहीं हो सकता है।
हाँ। हाँ। अच्छा एक बात बताइए, कभी बागेश्वर धाम पे बोल देता है कुछ, बागेश्वरा बागेश्वरा ऐसे कह रहा है।
ए भाई, तो उसके संस्कार मिला ही नहीं है।
अच्छा उसको कुछ याद है? उसका लग रहा है कि मानसिक हालत खराब हो गया है।
वही बोल रहे हैं कि मानसिक संतुलन उसका गड़बड़ा गया है।
हाँ।
वो देखिए उसको दूसरे सम, दू, मतलब अब हम खुल के नहीं बोल सकते उसको।
बागेश्वर धाम एक है, लेकिन ऐसे हाँ।
ऐसे लोग देखिए ऐ, ऐसे लोगों के द्वारा फंडिंग किया जाता है कि उसको उसको पैसा दिला जा, दिया जाता है कि तुम बोलो बेटा, तुम वो अब नहीं बोलेगा तो उसका घर कैसे चलेगा?
हाँ। हाँ।
बोलेगा तभी ना पैसा मिलेगा, नहीं बोलेगा तो कैसे मिलेगा?
हाँ।
तो उसको फंडिंग किया जाता है। वो काहे नहीं अब क्या बोले हम, छोड़िए।
अच्छा वो पूरा भीख मांगा है क्या कि गोकुल यादव के बेटी के साथ ऐसा छल किया?
भीख मांगा सोनुआ का वायरल हुआ था ना, सोनुआ वायरल हुआ था ना, उसमें भी दस हजार का चेक दिया था, वो चेकवा बाउंस कर गया था, पता है आपको?
हाँ उसके बाद हाँ हाँ हाँ। हाँ। ना।
हाँ तो जान जाइए, जान लीजिए।
हाँ।
हाँ।
आप लोग देखिए इस वीडियो को और शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।